भारत का संविधान है हम सभी नागरिकों का अधिकार एक समान है। आदिवासी दलित महिलाओं के लिए, शोषित ग्रामीण बेसहारों के लिए झालसा का योगदान है। आओ करें इंसाफ और अपने हक की बात, kanoonkibaat, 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 kanoonkibaat.
जोहार, नमस्कार। कहावत है कि मन चंगा तो कठौती में गंगा। मन जो फिजियोलॉजी है आदमी की, उसमें उसको पकड़ पाना बहुत मुश्किल है। मानसिक अवस्था से मन का जुड़ाव है और मन अच्छा होता है, मन खराब हो जाता है, मन बेचैन हो जाता है। अभी तक चूँकि एक्सपर्ट यहाँ बैठे हुए हैं, वो तस्दीक करेंगे कि शायद जो फिजियोलॉजी होती है उसमें से कहीं मन काट करके कोई अंग ऐसा नहीं है जो मन काट करके निकाल कर देखा गया हो कि मन कैसा होता है। kanoonkibaat में भी जब हम आपके साथ रूबरू होते हैं, kanoonkibaat भी जब हम आपके साथ करते हैं, तो हम आपके मानस पटल पर यह बात डालना चाहते हैं कि हिंदुस्तान का जो सर्वोच्च न्यायालय है उसने यह व्यवस्था कर रखी है कि कोई भी व्यक्ति, चाहे वो कितना ही कमज़ोर क्यों नहीं हो, कितना ही निरीह क्यों नहीं हो, वह न्याय से वंचित नहीं रहे। उसको न्याय दिलाने के लिए विधिक सेवा प्राधिकार है, जिसके माध्यम से तमाम जिलों में जहाँ जिला अदालतें हैं, जहाँ कोर्ट कहते हैं कि कोर्ट यहाँ चल रहा है, या अनुमंडल न्यायालय में, या कुछ बड़े अस्पतालों में, या कुछ ज़्यादा पब्लिक के आने जाने वाली जगह पर, पंचायतों में, प्रखंड में पीएलबी की भी व्यवस्था है। कुछ नहीं तो आप अपनी शिकायतें आपके यहाँ आने वाले डाकिया के माध्यम से कर सकते हैं बिना खर्चे के, चार लाइन की कि आपको तकलीफ़ क्या है और कानून से आपको मदद, आपको मदद क्या चाहिए।
और अगर आप पहुंच सकते हैं सबसे बढ़िया है, जिला अदालत पहुंच जाइए, वहाँ पर डीएलए से पूछिए, जिला विधिक सेवा प्राधिकार, वहाँ सेक्रेटरी साहब से मिलिए, जो भी स्टाफ मिले उनसे मिलिए, मिलकर बताइए कि भाई हमारे साथ यह समस्या है, हम एक एप्लीकेशन लिखना चाहते हैं और चाहते हैं कि हमको कानूनी मदद मिले। बगैर एक पैसे खर्च के आपको कानूनी मदद मिलेगी। एडवोकेट से लेकर के आपके न्याय की लड़ाई लड़ने के लिए जो स्टाम्प ड्यूटी वगैरह होती है वो सारा खर्च विधिक सेवा प्राधिकार वहन करेगा। उसकी कैटेगरी भी बता चुका हूँ कई बार, फिर बता रहा हूँ। जो एससी हैं, जो एसटी कैटेगरी में हैं, जो महिलाएं हैं, जो ट्रांसजेंडर हैं, जो दिव्यांग हैं और जिनकी आमदनी सालाना तीन लाख रुपए से कम है, वे सभी इस कैटेगरी में आते हैं। इसके लिए किसी के सामर्थ्य या असमर्थ होने की बात नहीं है। अब आइए थोड़ा मन पर हम बात करते हैं। दुनिया तेज़ी से विकसित हो रही है और जिन लोगों ने पिछली शताब्दी देखी है और इस शताब्दी को देख रहे हैं, मेरे जैसे लोग, डॉक्टर साहब जैसे लोग और भी बहुत सारे लोग हैं, उन लोगों ने दुनिया को इतनी तेज़ी से बदलते देखा है और इतनी तेज़ी से मानसिक विकार फैलते देखा है। इस विकास की वजह से पैसे खूब आ रहे हैं, घर वाले आनंदित हैं कि बेटे को एक करोड़ का, पाँच करोड़ का पैकेज मिला है, तीस लाख का पैकेज मिला है, पच्चीस लाख का। बेटा कितने घंटे काम करता है और कितना घंटे अपने लिए निकालता है, यह कोई सोचता ही नहीं है। मानो वो रोबोट हो और रोबोट की तरह वो इस्तेमाल करता हो। अब उस मन को अपने मन लायक बनाने के लिए वह तरह तरह के उपाय करता है। ज़्यादा काम कर जाने की वजह से, थकने की वजह से, आंखों पर ज़्यादा जोर पड़ने की वजह से नींद नहीं आती है, नींद की दवा लेना शुरू करता है। मस्ती के चक्कर में पड़ गया तो ड्रग्स लेना शुरू कर देता है। और एक बार ड्रग के चपेट में जो आया, वहाँ से निकलना बहुत ही कठिन काम है, बहुत ही कठिन काम है। शायद भगवान पता नहीं किसी ने पाया, देखा कि नहीं देखा, उतना कठिन काम है वो ड्रग्स से मुक्ति पाना। इसीलिए पूरी दुनिया में विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस भी मनाया गया अभी चार दिन पहले। तो आज हम फिर बात कर रहे हैं और हम अपने एक्सपर्ट, उसी एक्सपर्ट के साथ बात कर रहे हैं जिसके साथ पहले भी कई बार बात की है कि ये ड्रग्स, नशीली दवाएं आदमी की क्या हालत कर देती है और आदमी को आदमी कैसे नहीं रहने देती है। स्वागत है डॉक्टर मुंडा, आपका नमस्कार। आप सीआईपी में प्रोफेसर हैं।
नमस्कार, जोहार।
डॉक्टर संजय कुमार मुंडा, एक तो मैं यह समझना चाहता हूँ कि पूरी दुनिया में हाय तौबा मचा हुआ है या सचमुच में कुछ है कि ड्रग अपाहिज कर देता है और ड्रग के प्रभाव से आदमी अपाहिज जैसा हो जाता है।
आ, बहुत सारी आ, बातें हम लोग पहले भी कर चुके हैं नशे के संदर्भ में कि नशा किस तरह से व्यक्ति के न सिर्फ उसके व्यक्तिगत जीवन में, उसके परिवार के जो उसकी जीवन होता है उस पे और समाज को प्रभावित कर सकता है। लेकिन अभी जैसे हम लोगों ने विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस भी चार दिन पहले दस अक्टूबर को हर साल हम लोग इस दिवस को मनाते हैं। अब मनाने का एक मुख्य जो उस पे उद्देश्य होता है वो कि लोगों तक मानसिक स्वास्थ्य को लेकर के एक जो चेतना है, जागरूकता है, वो फैले। अब नशीले पदार्थों की जब हम बात करते हैं तो ये कहीं ना कहीं व्यक्ति के शरीर और मन दोनों को प्रभावित करता है। मानसिक परिस्थितियाँ बहुत ही अप्रत्याशित रूप से उसमें बदलाव आता है और ये बदलाव व्यक्ति के व्यवहार से दिखाई पड़ता है। व्यक्ति किस तरह से खुद को दूसरों के सामने पेश करता है, व्यक्ति किस प्रकार से दूसरों की भावनाओं, दूसरों के व्यवहार के अनुरूप अपने व्यवहार को ढाल पाता है या नहीं ढाल पाता है, और किस तरह से व्यक्ति का एक जो जीवन का केंद्र बिंदु धीरे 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 नशा पर आकर के स्थिर हो करके रुक जाता है और उस जो एक जगह पे केंद्रित हो जाता है, जब नशे पे ही व्यक्ति का जीवन केंद्रित हो जाता है तो कैसे वो व्यक्ति अपनी अन्य सभी जो उस उनकी जिम्मेदारियाँ होती है उनसे किस तरह से विमुख होता जाता है। तो आपने ये ज़रूर कहा कि अलग-अलग कारणों से लोग नशा का सेवन हो सकता है करते हैं। आज के युग में इससे पहले भी नशे का प्रचलन समाज में हमेशा रहा है, लेकिन आज के युग में जिस आसानी से नशा हर वर्ग के व्यक्तियों को, हर आयु के व्यक्तियों तक उपलब्ध हो जा रही है, ये एक सबसे बड़ा एक गंभीर विषय बना हुआ है। हम लोग नशे से जब भी अपनी लड़ाई की बात करते हैं तो दो चरणों में हम नशे से निपटने की कोशिश करते हैं। एक जो नशे का सप्लाई चेन है वो, और दूसरा एक नशे का जो डिमांड है, जो डिमांड लोगों की तरफ से आता है, जो नशे करने वाले व्यक्तियों की तरफ से आता है। इन दोनों स्तर पे चोट पहुंचाने की या काम करने की ज़रूरत होती है। तो अभी कुछ ऐसा एक परिस्थिति बनी हुई है कि नशे का जो सप्लाई चेन है वो बहुत सुगमता के साथ चल जाता है। कई बार जब भी प्रशासन थोड़ा सा ढीला पड़ जाता है कहिए, या जो नशे के बिजनेस में लगे हुए जो लोग हैं, व्यापार जो लोग कर रहे हैं, वो अलग-अलग चैनल समाज में वो लोग देख लेते हैं। युवाओं को किसी न किसी रूप में वो लोग अपने और आकर्षित भी कर पाते हैं। तो नशा चाहे वो पान गुटखा से शुरू होकर के अन्य जो मादक पदार्थों तक होती है, ये सारी चीज़ें आज के युग में इनका प्रचलन भी बढ़ रहा है, हम लोग देखते हैं। और एक किस्म से जो एक्सेप्टेंस है खासकर युवा वर्ग में इन सब चीज़ों का, वो भी एक गंभीर विषय है कि उसके प्रति भी युवाओं में एक ललक होती है कि चलो एक बार करके देख ले या एक बार प्रयोग करके तो देखे क्या होता है, सभी लोग करते हैं, हम भी करें।
नहीं, अपने यहाँ समाज की जो बनावट और बुनावट थी, समाज जिस ढंग से चलता था, अनकहे समाज में मुखिया होता था, यानी जो सीनियर होता था वो मुखिया हो जाता था। तो उससे संकोच करना, उसके साथ एक दूरी बना, उसको नहीं पता चले, तो वहाँ तक पहुँचे नहीं यह मामला, इस तरह की बहुत सारी सावधानियाँ बरती जाती थी। और उस समय यह टेंशन था ही नहीं कि उसके पास जो है ये वाला फ़ोन का मॉडल है, हमारे पास यही वाला फ़ोन का मॉडल है, हमारे पास ऐसा है। बाज़ार ने कुछ ऐसा कर दिया जिस वजह से सामाजिक टेंशन बढ़े। बाज़ार ने कुछ ऐसा कर दिया कि किसी की आय करोड़ों में कर दी सालाना, और किसी की आय इतना ज़्यादा खराब स्थिति में कर दी कि वो कुपोषित है। कल मैं एक चैनल पर सुन रहा था कि अब कुपोषण उन वर्गों में घुस रहा है जो वर्ग समृद्ध वर्ग कहे जाते हैं, इसलिए कि जंक फूड और फास्ट फूड वहाँ वो लोग ले रहे हैं और उसके साथ साथ काम कर रहे हैं, काम के घंटे की कोई गिनती नहीं है, काम दिया गया काम आपको करना है, नींद नहीं आने के लिए दवा खाना और फिर नींद आने के लिए दवा खाना, ये दोनों चीज़ें चलती है।
जी।
तो इसको बैलेंस करना कैसे हो सकता है? ये ठीक है, सरकार ने नारकोटिक्स ब्यूरो बना रखा है, एंटी ड्रग्स स्क्वाड बना रखा है, पुलिस भी है, सरकार भी है, सब लोग कोशिश कर रहे हैं। यहाँ तक कि यहाँ के मुख्यमंत्री भी बार बार कह रहे हैं कि भाई नशे से बचो, नशे से बचो, लेकिन स्थितियाँ बदल नहीं रही हैं, चीज़ें रुक नहीं रही हैं। थोड़ी देर के लिए लगता है जैसे कि अब मौसम, ये क्या नाम, मानसून चला गया, लेकिन फिर झमाझम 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 बारिश होने लगती है। इसको कैसे कंट्रोल किया जाए?
देखिए, एक बात तो सही है, जब भी नशे का कोई व्यक्ति शुरुआत करता है तो वो कहीं न कहीं वो प्रयोग के रूप में, आनंद के रूप में, मस्ती के रूप में शुरू करता है। लेकिन जब यही प्रयोग, ये जो एक शौक के तौर पे शुरू किया गया प्रयोग जो है, वो धीरे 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 आदत के रूप में बदलता है और आदत ही बाद में जाके लत के रूप में जब बदल जाती है तो नशा आनंद के लिए नहीं लिया जाता है, नशा फिर एक ज़रूरत के रूप में लिया जाता है। क्योंकि अगर हम नशा नहीं लेंगे तो हमारा शरीर और हमारा मन दोनों एक प्रकार से कष्ट वाली स्थिति में आ जाता है।
किस प्रकार थोड़ा सा उसका वर्णन करें ताकि हमारे दर्शक इस बात को समझ सकें।
तो एक बार कोई भी व्यक्ति, अधिकतर जो भी नशे की जो भी पदार्थ होते हैं, एक बार अगर व्यक्ति उसका आदी हो जाता है तो उसका शरीर जो है एक निश्चित मात्रा में उस पदार्थ के साथ ही जी रहा होता है और अचानक मान लीजिए वो सप्लाई शरीर को बंद हो जाता है तो शरीर अपनी प्रतिक्रिया करता है, जिसको कि हम लोग विड्रॉल सिम्टम कहते हैं या टूटन की समस्या हम लोग कहते हैं।
नहीं मिला उसको। हम्म हम्म हम्म।
तो ये अलग-अलग पदार्थों की अलग-अलग टूटन वाली समस्याएँ होती हैं। जैसे शराब के विषय में आप ले लेंगे तो सारा शरीर कांपने लगेगा, हाथ पैर एक सामंजस्य रूप से काम नहीं कर पाएंगे, ब्लड प्रेशर बढ़ जाएगा, पसीना आएगा, बेचैनी बढ़ेगी, ये शराब, नींद नहीं आना, ये सब शराब के साथ होता है। यही मादक पदार्थों की बात करें, अफीम या उससे जुड़े हुए ब्राउन शुगर या हेरोइन की बात करें तो इसकी टूटन की समस्याएं बिल्कुल ही अलग होती है। उसमें व्यक्ति का पैर हाथ खिंचाने लगता है, मांसपेशियों में जोड़ में दर्द होने लगता है, आँख से पानी, नाक से पानी, और एक बहुत ही कष्टदायक वाली स्थिति में व्यक्ति स्वयं को पाता है। और ये कष्ट तभी उबर उस, उससे उबर पाता है जब तक वो दोबारा नशा ना कर ले। तो अधिकतर जितनी भी नशाएं हैं,
पहले बाजार या ड्रग बेचने वाले उसको इसमें डालते हैं कि मज़ा लो, और उस मज़ा लेने के लिए अब ज़िंदगी अगर जीना है तुमको तब इसके लिए ड्रग लो।
पहले पहले फॉर टू फील गुड के लिए लोग लेते हैं, बाद में टू फील बेटर, बेटर मतलब अपने आप को ठीक रखने के लिए, चलाते रहने के लिए।
हम्म हम्म रख सकें।
अगर नशा नहीं ले तो हम चार कदम भी सीधा नहीं चल पाएंगे, तो उससे अच्छा हम नशा लेकर के स्थिर तो रहे।
और उसके लिए अगर पैसा नहीं मिलता चोरी करेंगे, डकैती करेंगे, कुछ भी करेंगे।
अब नशा तो नशा है, जब मैंने जैसे कहा नशा एक बार आपके शरीर का, आपका मन का एक ज़रूरत बन जाता है, तब आपका जीवन का केंद्र बिंदु नशा बन जाता है और आपको सिर्फ और सिर्फ केंद्र बिंदु दिखाई देता है और आप सब चीज़ों से विमुख हो जाते हैं। और ये वाली स्थिति जब आ जाती है तो कहीं ना कहीं व्यक्ति जो है ना सिर्फ अपने आप से, पूरे समाज और परिवार सबसे वो एक किस्म से दूर हो जाता है और खुद खुद को अकेला ही पाता है।
इस सिम्टम को कैसे समझें? इस सिम्टम को घर वाले कैसे समझें कि या सोसाइटी कैसे समझे?
अक्सर अक्सर ये आपने बहुत अच्छा सवाल उठाया। अक्सर लोगों में ये मान्यता है कि अरे नशा है क्या, छोड़ दो, छोड़, सलाह लोग देते हैं कि छोड़ दो नशा करना क्या है, छोड़ दो। लेकिन लोगों को ये मालूम होना चाहिए कि नशा का जो शरीर आदी हो गया है, वो नशा अगर नहीं छोड़ पा रहा है व्यक्ति स्वयं से, तो अभी बहुत सारी ऐसे चिकित्सीय उपाय हैं जिनके द्वारा व्यक्ति में नशा छोड़ने की कोशिश की जा सकती है और मेडिकल भाषा में हम लोग इसको डिटॉक्सिफिकेशन कहते हैं।
नहीं, पहले सिम्टम्स समझ लें हम, सिम्टम्स कहाँ से शुरू करें?
जैसे कोई व्यक्ति रोजाना उसको आदी है नशा लेने का, अगर वो छः घंटे के ऊपर उसको बीत गया है और उसने नशा नहीं लिया है, अधिकतर केसेस में, चाहे वो ब्राउन शुगर हो, चाहे वो टैबलेट्स हो, चाहे वो इंजेक्शन हो, चाहे वो शराब हो, चाहे वो आपका खैनी, पान, गुटखा हो, एक निश्चित समय तक अगर उस शरीर को वो नशीला पदार्थ नहीं मिलता है तो शरीर टूटन की समस्या के द्वारा या विड्रॉल सिम्टम के द्वारा अपना एक डिमांड रखता है।
हम्म।
और चूंकि ये टूटन की समस्याएं थोड़ी कष्टदायक होती है, कोई उस स्थिति में रहना नहीं चाहता है, तो वो व्यक्ति एक छटपटाहट के साथ नशा ढूंढता है और वैसी स्थिति में वो कुछ भी कर गुजर करके नशा वापस से करना चाहेगा। और यही कारण है कि लोग कई बार स्वयं में कोशिश तो करते हैं, लेकिन इस टूटन की समस्या या इस विड्रॉल सिम्टम के आगे वो लोग हाथ हथियार डाल देते हैं और वो लोग नशा कर बैठते हैं। कितना भी इच्छा शक्ति क्यों ना व्यक्ति के अंदर हो, कभी-कभी ये विड्रॉल का सिम्टम जो है इसको नहीं संभाल पाना एक बहुत बड़ा कारण होता है कि क्यों व्यक्ति चाह करके भी नशीले पदार्थ से मुक्ति नहीं पा पाता है। तो ऐसी स्थिति से निपटने के लिए जैसे हमारे सीआईपी में भी एक नशा मुक्ति केंद्र है और भी अलग-अलग जगहों पे नशा मुक्ति केंद्र होते हैं और क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट या साइकेट्रिस्ट इन सब की मदद से एक सलाह लेते हुए नशे के जो ये विड्रॉल सिम्टम है इससे मुक्ति पाया जाता है। अब हल्के फुल्के विड्रॉल सिम्टम्स को हम लोग मरीजों को समझा करके भी कई बार उनके अंदर एक पेशेंस और एक धैर्य के साथ थोड़ा इंतज़ार करने को कहा जाता है, क्योंकि ये टूटन की समस्या जो है ना ये बहुत लंबे समय तक नहीं चलता है। मान लीजिए अल्कोहल के केस में छः घंटे के बाद से आप में विड्रॉल के सिम्टम्स आने लगेंगे तो सबसे पहले आप में हल्का सा बेचैनी आएगा, फिर आपको नींद नहीं आएगा, फिर आपका हाथ पैर थड़थड़ाने लगेगा, कांपने लगेगा, फिर आपका ब्लड प्रेशर वगैरह अनियमित हो जाएगा, आपको पसीना आएगा। ये सब चीज़ें जब आने लगेगी तो पहला दिन, दूसरा दिन, तीसरे दिन ये विड्रॉल सिम्टम्स का एक चरम बिंदु पर आप पहुँच जाते हैं। और जब विड्रॉल का एक चरम बिंदु को आप अगर टॉलरेट कर लेते हैं, संभाल लेते हैं, तो उसके बाद धीरे-धीरे विड्रॉल का जो ये सिम्टम है ये धीरे-धीरे मध्यम पड़ता जाता है।
शरीर अपने ठीक करने लगता है।
वो धीरे-धीरे धीरे-धीरे धीरे करके उसका सात आठ दिनों में, दस दिनों तक व्यक्ति ये पाता है कि उसके विड्रॉल के सिम्टम्स जो है, लक्षण जो है वो धीरे-धीरे ठीक होते जा रहे हैं। और अमूमन अधिकतर केसेस में दस दिन, अधिक से अधिक दो हफ्ते तक में व्यक्ति इन टूटन की जो सिम्टम है, लक्षण है, इनसे छुटकारा पा जाता है। तो कई बार हल्के फुल्के जिन लोगों में विड्रॉल के लक्षण होते हैं उनमें बिना किसी दवाइयों के भी सिर्फ एक हम लोग बोलते हैं सपोर्टिव थेरेपी, एक उसके अंदर एक इच्छा शक्ति डेवलप करके उनको जानकारी दे करके कि कुछ दिन आपको थोड़ा कष्ट है लेकिन आप बर्दाश्त करिए और ये सात दिन के बाद आप अपने आप को बेहतर स्थिति में पाएंगे। तो कुछ हल्के फुल्के विड्रॉल के लक्षण को हम लोग बिना दवाइयों के सुलझा सकते हैं, लेकिन जहाँ ये विड्रॉल के लक्षण थोड़ा सीवियर हो जाते हैं, थोड़ा तीव्र हो जाता है, तो वहाँ दवाइयों का भी आवश्यकता पड़ता है और ऐसी स्थिति में मनोचिकित्सकों से सलाह की ज़रूरत पड़ती है।
की ज़रूरत है। दो चीज़ें, एक तो फिल्म में बहुत पहले, तीस साल पहले, करीब पैंतीस साल पहले इंडिया टुडे में एक आर्टिकल आया था कि कोई खास नशा होता है उसके बाद में चूना खाने की जरूरत पड़ती है और नदियाँ भर कर चूना वो खा जाता है वो व्यक्ति।
जी।
बहुत पहले, पता नहीं कौन सा किस नशे के बारे में, नॉर्थ ईस्ट के बारे में था, वहाँ बहुत तेज़ी से वो ड्रग वो फैल रहा था। दूसरे की ये जो नशा है जिस सिम्टम्स की आप बात कर रहे हैं अभी, जैसे कि ये क्या होता है डिडोरेंट या क्या होता है उसका नशा लेना या कि पेट्रोल सूंघना या इस तरह की चीज़ें, तो अभी जो फिल्मों में दिखाता है नशे का कि वो ऐसे हाथ में लिए, ऐसे सूंघ लिए, सूंघ करके उससे उससे नशा चढ़ गया, फिर उस सिगरेट में डाल दिए टोबैको हटा करके और उसको डाल करके उसको पी रहे हैं, फिर हाथ में इंजेक्शन ले रहे हैं, वो इंजेक्शन से एड्स फैल फैल रहा है।
विड्रॉल सिम्टम्स
क्या है ये सब अलग अलग?
देखिए, एक बात तो सही है मधुकर जी, जैसे जैसे हमारा समाज विकसित होता जा रहा है, नई प्रकार के प्रयोग भी नशे के रूप में होता जा रहा है। जिन अफीम से जुड़ी हुई बहुत सारी दवाइयाँ जो बहुत ही कारगर दर्द निवारक दवाइयाँ होती है, वैसे ही इंजेक्शन्स का इस्तेमाल नशे के लिए होना शुरू हो गया है। बहुत सारे कफ सिरप जिसमें भी अफीम के कुछ प्रोडक्ट्स कुछ उसमें मिलाए जाते हैं, सिंथेटिक रूप में जिसको तैयार किया जाता है। तो आपने पाया होगा बीच में कि बहुत सारा कफ सिरप को लोग नशे के रूप में इस्तेमाल करते थे। बहुत सारे बेचैनी और नींद लाने वाली जो दवाइयाँ होती है, बेचैनी को कम करने वाली दवाइयाँ होती है, जिनको हम लोग बेंजोडाइजेपिन्स कहते हैं, वैसी दवाओं का इस्तेमाल भी नशे के रूप में होता है। तो ये बहुत सारी ऐसी दवाइयाँ जिनका कोई ना कोई एक शरीर में की बीमारी से लड़ने के लिए जिनका उपयोग किया जाता है, वैसी दवाइयों को भी मनुष्य ने नशे के लिए इस्तेमाल करना सीख लिया है। अब कहानी यही सिर्फ नहीं रुकती है, अगर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी आप देखेंगे तो आजकल एक नया प्रचलन शुरू हुआ है, वो होता है डिज़ाइनर ड्रग्स का। क्योंकि पूरे विश्व में अलग-अलग देशों ने सभी इन मादक पदार्थों को प्रतिबंधित कर रखा है और इन सभी मादक पदार्थों का एक अपना एक केमिकल स्ट्रक्चर होता है, जिसकी रूपरेखा को तय करके ये मान लिया जाता है कि ये केमिकल स्ट्रक्चर वाला अमुक मादक पदार्थ प्रतिबंधित है। अब जो मादक पदार्थ का जो एक मार्केट में, ब्लैक मार्केट में जो लोग लगे हुए हैं, अब वो इस किस्म के हथकंडे अपना रहे हैं कि वो उस केमिकल स्ट्रक्चर में हल्के फुल्के प्रयोग करके, बदलाव ला करके, उसको एक नया रूप दे करके वो लोग मार्केट में छोड़ रहे हैं। और ये इसलिए किया जा रहा है कि प्रतिबंधित दवाओं के मादक पदार्थ के कैटेगरी से उसको बाहर दिखाया जा सके।
ये किसी ज़माने में भाँग का लड्डू भाँग का पेड़ा आता था, उसी उसी ढंग से।
समझिए अगर भाँग का भाँग का लड्डू बैन हो गया तो हम पेड़े के शक्ल में उसको बेच रहे हैं, तो वो प्रतिबंधित नहीं है।
हाँ हाँ।
तो उस किस्म की चीज़ें चल रही हैं।
हम्म।
तो ये भी है आजकल पूरे विश्व में इस तरह से अधिकतर देशों की सरकारें बिल्कुल परेशान है कि किस तरह से इन डिज़ाइनर ड्रग्स का एक जो नया खतरा पूरे विश्व में फैल रहा है, इससे कैसे बचा जाए।
तो ये जो बचने के जो सिम्टम्स आपने बताया, तो आपके यहाँ जो मरीज भर्ती होते हैं उनमें से कितने लोग वापस फिर लौट करके आते हैं आपके पास, क्या परसेंटेज होता है? अगर
देखिए, सबसे पहला तो जो भी व्यक्ति या किसी भी व्यक्ति के घर में कोई नशे का लत वाला व्यक्ति है, सदस्य है, या जिसको नशे की आदत पड़ रखी है, तो देखिए एक सकारात्मक दृष्टिकोण उस व्यक्ति के साथ दिखाते हुए, एक भरोसा दिलाते हुए कि आ, हम लोग आपके साथ हैं और नशे को छोड़ने की भावना उस व्यक्ति के अंदर लाया जा सके। अधिकतर केस में क्या होता है कि व्यक्ति एक हताशा के कारण नशा नहीं छोड़ पाता, क्योंकि वो स्वयं कई बार कोशिश कर चुका है और उसे लगता है कि इससे निकलने का कोई मेरे पास जरिया नहीं है, रास्ता नहीं है।
अब ये छूटेगा नहीं। हम्म, रास्ता।
और घर वालों का भी इतना अवहेलना वो झेल चुका है कि उसको मालूम है कि मेरे घर वाले भी इस बात पे पूरा भरोसा रखते हैं कि हम कभी नशा नहीं छोड़ सकते हैं। उसको समाज में, उसको परिवार में, उसको अपने आसपास कोई एक व्यक्ति नहीं दिखाई देता जो उसके अंदर ये भरोसा ला सके कि एक बार तुम दिल से कोशिश करो, हम तुम्हारे साथ हैं। तो एक सकारात्मक दृष्टिकोण, एक भरोसे के साथ उस व्यक्ति से बात करनी चाहिए और ये आपको ढूंढना चाहिए कि कहाँ पर उचित इलाज नशे को लेकर के उपलब्ध है और वैसे जगह में संपर्क करना चाहिए। जैसे हमारे यहाँ अधिकतर रोगियों को ज़बरदस्ती लाया जाता है, तो इलाज शुरुआत में विड्रॉल सिम्टम्स का ही हम लोग करते हैं ताकि व्यक्ति थोड़ा आराम से स्मूथली विड्रॉल सिम्टम्स को झेल सके। और एक बार जब विड्रॉल से व्यक्ति बाहर आ जाता है तब उसके अंदर नशा का प्रयोग दोबारा ना हो, किस तरह से वो व्यक्ति अपने मन, जो अपने मन की बात के मन में उत्पन्न होने वाले तलब को संभाल सकता है, तो एक किस्म के हम लोग उसको रिलैप्स प्रिवेंशन थेरेपी बोलते हैं, उसका एक साइकोलॉजिकल ट्रीटमेंट है, उसका प्रयोग किया जाता है। साथ ही साथ आजकल बहुत अलग-अलग किस्म की तलब को कम करने वाली दवाइयाँ भी अब उपलब्ध है, जो बहुत कारगर तरीके से व्यक्ति के अंदर का जो नशे को लेने का तलब होता है, डिज़ायर होता है, उसको भी कम करती है।
डिजायर है।
तो कारगर इलाज उपलब्ध है, बस रोगियों को इलाज में ठहरे रहने की ज़रूरत होती है।
आप अपने परिचित अभिभावक, बच्चों, आसपास के जो लोग हैं उनके प्रति सहानुभूति नहीं बरतिए, सहज बर्ताव तो करिए और सहज बर्ताव करते हुए उन लोगों को समझाइए कि इसका कारगर इलाज है और कारगर इलाज बहुत जगह निःशुल्क है, नहीं तो जो हमने जो कैटेगरी बताया उस कैटेगरी में तो निःशुल्क है ही। अब जो उस कैटेगरी में आते हैं उसमें बहुत सारे लोग आयुष्मान से जुड़े हुए हैं, इसलिए उसके लिए कुछ खर्च की भी ज़रूरत नहीं है और आपका भरपूर ट्रीटमेंट होकर के आप घर स्वस्थ होकर लौट सकते हैं और पुराने ज़माने की तरह अपना काम कर सकते हैं। kanoonkibaat में आज तो बस इतना ही। अगली बार मिलते हैं, किसी और मुद्दे पर चर्चा करते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। जोहार, नमस्कार।
जोहार।